राहुल गांधी को जरूरत से ज्यादा डेयरिंग नहीं हो गए? जब आपको इसकी पॉलिटिक्स बताऊंगा तो आप ये कहेंगे कि साहब ये तो बहुत बड़ा खेला करके मानेंगे, एक बहुत बड़ा रिस्क तो लिया है, लेकिन खेला जबरदस्त करेंगे। देखो, रवीश जी ने अपने फेसबुक पोस्ट पे कुछ बातें लिखी हैं तो इत्तेफाक रखता हूं। जब रवीश जी जब रवीश जी ने शुरू किया है तो सोचा खत्म मैं कर देता हूं। ये दो पोस्ट है, पहली बात मैं करूंगा और भारत जोड़ो यात्रा के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करूंगा कि क्या हासिल किया और क्या इन्होंने बदल दिया और क्या इन्होंने रिस्क लिया है। पहले इस पोस्ट को ध्यान से देखिएगा, बहुत बेहतरीन पोस्ट है। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन बनाया गया कि मां गंगा को प्रदूषण मुक्त कराया जाएगा। आज कई साल बाद इस मिशन के पास सवालों के जवाब नहीं हैं। इसे लेकर के इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही है। मिशन कोर्ट के सवालों को संतुष्ट नहीं कर पा रहा है। गंगा के नाम पर कितने सौ करोड़ रुपए या फिर कितने हजार करोड़ रुपए पानी में बह गए, इसका ना कोई हिसाब है ना किताब है, कुछ पता ही नहीं है। काम की कोई निगरानी नहीं है। पानी साफ हुआ है इसकी जांच के लिए जमीन पर पर्यावरण इंजीनियर बिल्कुल मौजूद नहीं है। कोर्ट ने कहा है कि राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन जो पैसा बांटने की जो मशीन बन गया है, थोड़ा देखिए इसको। आज ये जो खबर है अमर उजाला के पेज नंबर छह पर छपी है, जबकि फ्रंट पे होनी चाहिए थी। गंगा राष्ट्रीय राजनीति और अस्मिता के केंद्र में है, पर गंगा के नाम पर झूठ बोला गया है और अब लूट के संकेत मिल रहे हैं। ये खबर आपको मीडिया में नहीं मिली तो यहां मैंने आपको बता दी। वही रवीश कुमार ने ना भारत जोड़ो यात्रा की महत्वपूर्ण बातें बताई हैं। वो लिखते हैं कि देखिए, कुछ पैदल यात्राएं बहुत सारी हुई हैं, कुछ पैदल की गई हैं तो कुछ ट्रेन और तो कुछ बसों से की गई हैं। मंदिरों को लेकर के बीजेपी की यात्रा बस और ट्रेन से पूरी हुई थी, मगर खूब कवर होता था। राहुल गांधी पैदल चल रहे हैं। अगर ये यात्रा ट्विटर पर ना दिखे तो इसके बारे में कुछ नहीं पता चले। इस लिहाज से भारत के दो छोर पर पैदल चल छूने की ये जो यात्रा है सबसे कम ज्यादा कवर हुई है। इस बात से मैं भी इत्तेफाक रखता हूं। इस यात्रा को लेकर के कई लोग बहुत ज्यादा उत्साहित हैं, मगर शामिल होने की हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं। ये गंभीर बात है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा इस बात को। और कई तरह के भय से घिरे हुए हैं, बहुत लंबे समय तक लोगों ने दूरी बना रखी है। पता चलता है कि विपक्ष का निर्माण कितना जटिल और मुश्किल हो चुका है। इसके बाद भी कई लोग इस भय से बाहर आ रहे हैं। अब कल ट्विटर पर देखा कि टीवी सीरियल्स में काम करने वाली दो अभिनेत्रियों ने इसमें हिस्सा लिया। राहुल गांधी की हाथ में हाथ मिलाकर के चल रही हैं, रोड शो का हिस्सा बने रश्मि देसाई और आकांक्षा। इस माहौल में उनके लिए कितना मुश्किल रहा होगा और कितना कुछ दाव पर लगा होगा, लेकिन फिर भी दोनों इस यात्रा में शामिल होती हैं। और वही दूसरी तस्वीर देखिए, यह तस्वीर अमोल पालेकर और उनकी जो साथी हैं संध्या गोखले की है। दोनों भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हैं। जिस तरह से भारत जोड़ो यात्रा को लेकर के चुप्पी साधी जा रही है, उसमें राजनीतिक असहमति कम है और भय की मात्रा अगर आप देखेंगे तो बहुत ज्यादा दिखाई देती है। इस परिप्रेक्ष्य में देखें तो अनमोल और संध्या को यहां जाना अपने आप में एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट में बयान है। बड़ी बात यह है कि यह तस्वीर दोनों की उपस्थिति से कहीं ज्यादा उन सभी की अनुपस्थिति का एहसास करा रही है जो किसी भय के कारण इस यात्रा से दूरी बना रहे हैं। अगर राजनीतिक असहमति से दूर हैं तब तो कोई बात नहीं, लेकिन डर से दूर हैं तो यह बहुत गंभीर बात है। अमोल पालेकर पर्दे पर फिल्मी हीरो की छवि को तोड़ने आए थे। उनका हीरो बनना ढिशुम ढिशुम करना नहीं था, फिर भी वो हीरो बनते हैं। पर्दे पर समाज के प्रतिनिधि बने और पर्दे के बाद भी वो प्रतिनिधि बने रहे। कई अवसरों पर लिखने और बोलने से पीछे बिल्कुल नहीं हटे। संध्या गोखले का भी जवाब बिल्कुल नहीं, इनकी भी बात है। इस तस्वीर में उनकी निर्भीकता झलक रही है। दोनों एक दूसरे के जीवन साथी हैं, विचार साथी हैं। कौन किसे लेकर चल रहा है बताना मुश्किल है। एक गाना याद आता है, मुझे लेके साथ चल तू, ओ साथी चल, ओ साथी चल। क्या अमोल पालेकर के इस यात्रा में शामिल होने पर मीडिया कवर करेगा? वैसे तो यात्रा चल रही है। भारत जोड़ो यात्रा का कितना कवरेज आपने टीवी पे देखा है ये मुझे पता है कमेंट सेक्शन में। लेकिन भारत जोड़ो यात्रा पे एक अपडेट मैं आपको देना चाहता हूं। कुछ बातों को मैंने सेंस किया है, समझिएगा। Congress की भारत जोड़ो यात्रा ने आखिर क्या हासिल कर लिया? राहुल गांधी के नेतृत्व में चल रही ये यात्रा लगभग आधा पार जो पड़ाव है वो पार कर चुकी है। अभी तक यात्रा छह राज्यों से गुजरी है और 1800 किलोमीटर की दूरी तय कर चुकी है। अब ये आप कह सकते हैं कि ये बिल्कुल पर्याप्त आकलन करने का समय है कि हाँ, अब इस यात्रा से Congress Party को और निजी तौर पर राहुल गांधी को कितना फायदा हुआ और कितना नुकसान हुआ। अब यहां पर बात समझी जा सकती है, तो बिल्कुल करते हैं आकलन। यहां पर एक सोचने वाली बात है कि राहुल गांधी जरूरत से ज्यादा डेयरिंग क्यों होते जा रहे हैं जबकि चुनाव सामने है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा में कुछ ऐसे शख्स शामिल हुए हैं जिसका भय दिखा करके गुजरात में बीजेपी फायदा लेगी। बात ऐसी है कि राहुल गांधी ने यात्रा में शामिल हुई सामाजिक कार्यकर्ता मेधा पाटकर के कंधे पर हाथ रख करके उनके साथ आत्मीयता दिखाई थी। अब देखो, उनको पता था कि मेधा पाटकर के साथ चलने से गुजरात चुनाव में एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया जा सकता है, लेकिन उन्होंने इसकी परवाह नहीं की राहुल गांधी ने। तो उनका डेयरपन दिखाता है, बहुत डेयरिंग है। सोचे जहां खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार मेधा पाटकर का मुद्दा बना रहे हैं, उसे गुजरात से जोड़ रहे हैं, गुजरातियों का दुश्मन बता रहे हैं और उसके अस्मिता की राजनीति कर रहे हैं, फिर भी राहुल गांधी ये सब करने दे रहे हैं। इसके बावजूद Congress ने कोई सफाई नहीं दी है। उल्टे राहुल गांधी ने गुजरात पहुंचे तो उन्होंने आदिवासियों के साथ अपनी पार्टी और परिवार का गहरा जुड़ाव बता दिया।
आपको तो पता होगा ना, ये वही मेधा पाटकर हैं जिन्होंने आदिवासियों और गरीबों के विस्थापन का ही मुद्दा बना करके सरदार सरोवर परियोजना का विरोध किया था। अब इस परियोजना के बारे में आप इंटरनेट पे भी पढ़ सकते हैं। तीसरी बात, मैं राहुल गांधी में एक बहुत बड़ा चेंज देख रहा हूं। शायद हो सकता है कि मेरी दृष्टि से अलग हो, आपकी दृष्टि में अलग हो, लेकिन इस बात को देखना कि गंभीर और एक प्रतिबद्ध नेता की छवि उन्होंने बनाई है। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? उन्होंने टोटल सात प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और अलग अलग राज्यों में अलग अलग भाषाओं में पत्रकारों के सवाल के जवाब उन्होंने दिए हैं। ये बहुत मुश्किल होता है। ये आपको लगता है बहुत मामूली बात है, बिल्कुल नहीं है। हर राज्य की अपने अलग समस्याएं होती हैं, अपने हर राज्य की अलग विशिष्ट राजनीति होती है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे जुड़े सवाल जब राहुल गांधी से पूछे जाते हैं तो बड़े सहज होकर जवाब दिए उन्होंने। इससे वो एक अलग लीग के नेता के तौर पर स्थापित होते हैं। हाँ, निश्चित तौर पर कह सकते हैं कि यात्रा ने उनको बेहतर एक इंसान बना दिया है, लेकिन जो चीज दिख रही है वो मैं आपको बता रहा हूं। Congress की यात्रा जिन राज्यों से गुजरी है वहां प्रदेश संगठन में जान लौटी है, थके हारे कार्यकर्ताओं में जोश आया है और उम्मीदें उम्मीदें जो हैं वो बांधी हैं। पार्टी के अंदर चलने वाली गुटबाजी कुछ हद तक थोड़ी थमी है, लेकिन अभी भी चल रही है। इसका असर आने वाले समय में देखने को मिल सकता है, लेकिन वह तब होगा जब Congress इस यात्रा से बने जोश और उत्साह को कायम रख सके। अब वो करंट आपने दे दिया फिर चले गए, वो बेचारा फिर जल भुन जाएगा। अगर Congress यात्रा से बने इस मोमेंटम को बनाए रखने में कामयाब होती है तो उसे निश्चित तौर पे फायदा होगा। कई सारे लाइव सेशन में मुझसे पूछते हैं कि Congress तो कुछ फायदा होगा, तो मोमेंटम बनाना पड़ेगा साहब। Congress की तरफ से एक मैसेज लगातार दिया जा रहा है। राहुल गांधी ने बोला कि देखिए, मैं करूं गांधी जी वाला काम, संगठन का काम करेंगे, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो कि मल्लिकार्जुन खड़गे हैं वो संभालेंगे। राहुल गांधी कहते हैं कि भैया मैं तो Congress की विचारधारा का प्रतिनिधित्व करूंगा, बस। राहुल गांधी ने वैचारिक प्रतिबद्धता की वजह से जो बयान दिए हैं तात्कालिक रूप से उससे नुकसान होता दिख रहा है, साफ है। एग्जाम्पल मैं आपको दूं सावरकर का। सावरकर के बयान से महाराष्ट्र में गठबंधन टूटने पर के कगार पर पहुंच गया है। तो भाई मेधा पाटकर के साथ यात्रा करने से गुजरात में वोट का नुकसान बिल्कुल संभव होगा। लेकिन डेयरिंग तो देखो साहब इनकी कि वैचारिक प्रतिबद्धता अंत में वोट का फायदा भी करा सकती एक बात है। बोले कि ठीक है, कुछ वोट तो टूटेंगे, लेकिन ये बहुत बड़ा खेल खेल रहे हैं। सावरकर पर हमला कर और मेधा पाटकर के साथ यात्रा को एक सुसंगत कह सकते हैं विचार हो सकता है, जिससे Congress अपना पुराना वोट आधार हासिल कर रही उम्मीद जो कर रही है शायद उसलिए कर दिया हो। वह सिर्फ राजनीतिक रूप से ही नहीं बल्कि वैचारिक रूप से भी वो कहती है कि वो अल्पसंख्यकों के साथ दिखना चाहती है, आदिवासियों, पिछड़ों, दलितों, वंचितों के करीब दिखने का प्रयास कर रही है। आगे होने वाले चुनावों के नतीजे से पता चलेगा कि Congress इसमें कितना कामयाब हो पाई है। लेकिन हाँ, राहुल गांधी ने तात्कालिक लाभ और हानि को ना देखते हुए सीधा आगे की सोची है, तो डेयरिंग दिखाई दिया। ऑल इन ऑल अगर मैं कहूं, Congress और राहुल गांधी ने अपने सपोर्टर्स को उम्मीद दी है, कहीं शिफ्ट मत हुई है, हम में अभी भी जान है। जो सेंस मैं देख पा रहा हूं बदल सकता है, माहौल बदलने में 24 घंटे लगते हैं तो बदल सकता है, लेकिन हाँ, ना उम्मीदी को एक उम्मीदों के पर राहुल गांधी ने जरूर दे दिए हैं। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।